दोस्तों अगर आपका भी कोई कुकिंग का चैनल है या फिर आपको कुकिंग में इंट्रेस्ट है आप यूट्यूब पर कोई कुकिंग का चैनल ओपन करना चाह रहे हैं तो आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत जादा यूसफुल और इंपोर्टेंट होने वाली ह क्योंकि आज किस वीडियो में आप लोगों को ऐसी कुछ ट्रिक्स और कुछ टिप्स बताने वाला हूँ जिनसे आप अपने चैनल को जीरो से ग्रो करके मिलियंस तक पहुंच सकते हैं तो दोस्तों वीडियो बहुत जादा एक्साइटिंग और इंट्रेस्टिंग होने वा होती है तो आप लोगों का सबसे पहले यह कंफुजन में क्लियर कर देना चाहता हूं कि अगर आप कोकिंग चैनल ओपन कर रहे हैं तो आप निसंग कोच ओपन करिए धडले से ओपन करिए और बहुत ज्यादा कमाई होती है और ज्यादा इंकम वाली कटेगरी होती है यह पहला जो तरीका होता है वो होता है फेस कैम वाला जैसा कि मैं वीडियो बना रहा हूं इस तरीके से आप अपने कुकिंग के टेगरी में वीडियो बना सकते हैं आप किसी को अपना चेहरा वहरा दिखा करके उसमें खाना बनाना किसी को भी सिखा सकते हैं दूसरी जो केटे बनाते हैं भए दिखाते हैं और फिछे से अपनी अवाज दे देते हैं अगे इस चेनल को आगे बढ़ा चला सकते हैं और यह चेनल आपका भी आपका एक होने के बहुत दाइज हो जाएगा. एडिटिंग पर ध्यान देना है एडिटिंग आपकी बहुत ही ज़्यादा crystal clear होनी चाहिए शार्प होनी चाहिए बहुत ही ज़्यादा साफ सुतरी एकदम रौनक से भरी होई होनी चाहिए अब वो कैसे आएगी उसमें बहुत ज़्यादा कुछ खर्चा करने के आपको कोशनी हो जाएगी और वहां पर जब आप हलके मोबाइल से भी अगर आप शूट करेंगे अपने वीडियो को तब भी आपकी वीडियो बहुत ही अच्छी क्वालिटी में डेवलप हो जाएगी तो इस तरीके से आपके वीडियो की क्वालिटी काफी ज्यादा इन्हेंस हो कड़ाई में कोई चीश फ्राई करते हैं तो फ्राई वगरہ की जो आवाज होती है उसको हमیشہ मूट कर दिया करें उसको ना सुना रही करें değ斜ुकि कोई भी वीवडियो की आवाज सुने नहीं आता है कि आपने कैसे तढ़का लगाया कैसे आपने कोई चीश फ्राई करी वो सिर्फ ये देखने आता है कि आप किस तरीके से बना रहे हैं, कौन-कौन से ingredients आप यूज़ कर रहे हैं और उन ingredients को यूज़ करने के बाद लास्ट में जब आपका खाना बन करके तयार होता है तो वो दिखता कैसा है, वो देखने में कैसा लग रहा है और उसके अंदर कैसा स्वाद है वगरा वगरा चीज़े, अब बात करते हैं थर्ड टिप की, तो दोस्तों मैं आपको बता देऊं कि अगर आप YouTube पर काम कर रहे हैं तो आपको अपने चैनल का होम पेज पूरी तरीके से कस्टमाइज करके रखना है, बहुत ही बढ़ियां उसमें चैनल आर्ट ल जैसे वेज का भी खाना आप दिखाते हो, कभी-कभी अपने चैनल पर और नॉनवेज भी आप अपलोड करते हो, बेकरी आइटम्स भी आप अपलोड करते हो कि कैसे बना जाता है, तो उनकी सारी प्लेज्ट आपको अलग अलग तरीके से तयार करके रखनी है, वेज का अल सारी चीजे तो हो गई आपका home page वगरा सब कुछ customize हो गया अब आपको अपना about section जो की channel का about section होता है उसको भी काफी ज़्यादा impressive लिखना है बहुत ही अच्छे ढंग से बहुत ही अच्छे तरीके से सलीके से लिखना है ताकि कोई भी viewer अगर आपके about section को देखे तो तो वो बहुत ही ज़्यादा impress हो जाए पहली बार में ही प्रथन द्रिष्टिया ही उसके उपर बहुत ही अच्छी छाप पड़ जाए impression पड़े आपका और वो आपके channel को subscribe किये भीना रहना पाए दूसरी बात अब मैं बताता हूँ आपको यह सारी चीज़े जब आप यहाँ पर complete कर लेते हैं और वीडियो अप्लोड करते हैं तो वीडियो अप्लोड करते समय आपको titles, tags और description इन तीनों चीजों का भरपूर ध्यान रखना है जल्दबाजी में आपको कभी भी वीडियो अप्लोड नहीं करनी हैं अगर आप यह सोचते हैं कि without title, without tag, without description मैं वीडियो अप्लोड कर दूँ और वीडियो मेरी rank कर जाए, boost up हो जाए तो यह आपकी सबसे बड़ी भूल है इस बात को आप समझ करके चलिए कि YouTube एक software है और यह search engine optimization पर ही चलता है इसलिए आपको SEO तो करना ही करना पड़ेगा, आपको अपने title में 2-3 तरीके के keywords डालने हैं हिंदी में भी आप लिख सकते हो, English में भी आप लिख सकते हो, long tail keywords भी आप डाल सकते हो, short tail keywords भी डाल सकते हो long tail keywords को ज़्यादा search की जाते हैं, इसलिए long tail keywords को ज़्यादा आप रखें जैसे मालीजे कि आपने चोला भटूरा बनाना सिखा है, या फिर cake बनाना सिखा है, या फिर muffins बनाना सिखा है अब बात कुछ लोग ये कहेंगे कि भाई, 5 minute में चोला भटूरा बनता नहीं है, ये सब को पता है, लेकिन 5 minute में चोला भटूरा बनाना सीखा तो जा सकता है कि उसमें कौन से ingredients पढ़ने है, कैसे किस flame पर आपको काम करना है, आग कितनी होनी चाहिए, आच कितनी होनी चाहिए, सब कुछ सीखा तो जा सकता है इसलिए इस टैप के keywords काफी तेरी से rank कर जाते हैं, तो आपको अपने title में इस टैप के keywords जालने है फिर आपको description section में आना है, description section में आकर कि आपको अपना जो भी आपने dish बनाई है, उसकी सारी ingredients आपको वहाँ पर लिख दिया है कि आपने मियोनीज कितना लिया है, केक कितना लिया है, उसमें क्रीम कितनी डाली है, और मान लीजे छोला बटरा बनाया है, आपने तो उसमें हल्दी कितना है, मिर्च कितना है, कितने gram wise है, थोड़ सा gram wise लिखने से क्या होता है, काफी जादा effective हो जाता है आपका description section और जो भी viewer आपका description section देखता है, उसको एक बार में ही देखकर कि सवन में आज आता है, कि अगर मैं next time अपने घर पर छोला बटरा बनाती हों, तो मुझे कितना मैदा लेना है, किस flame पर काम करना है, मुझे कितना हल्दी डालना है, कितना मिर्चा डालना है, वगरा वगरा चीज़े या जो भी चीज़े होती है, इन सारी चीज़ों का आप नजर अंदाज ना किया करें, title, tag, description, तीनों चीज़ों को भरपूर अच्छे तरीके से लिखा करें, को title, tag, description लिखना नहीं आता है, प्रॉपर तरीके से आपका cooking का channel है, और grow नहीं कर रहा है, तो मैं आप को help के लिए एक video suggest कर देता हूं, उसका link मैं अपने i button में भी दे दूँगा, और end screen पर भी दे दूँगा, SEO score 100%, इस वाली वीडियो को अगर आप जा कर के देखते हो, और पूरी तरीके से इसको follow करते हो, जो इतनी भी tips मैंने इसमें बताई हैं, इसको पूरा follow करते हो, definitely आपके views भी enhance होंगे, ठीक है दोस्तों, अभी सारी बाते तो यहाँ पर हो गई, अब मैं आपको बताता हूँ, पांच वी tip, तो दोस्तों पांच वी tip ये कहती है, कि आपको अपने channel पर कुछ hacks भी डालना है, cooking hacks, बहुत सारी cooking hacks होते हैं, आप YouTube से inspiration ले सकते हो, Google से inspiration ले सकते cooking hacks भी आपको अपने channel पर upload करने हैं, बहुत तेजी से grow करते हैं इस type के videos, दोस्तों आगे बढ़ने से पहले में आप लोगों जो एक छोट इस request ये करना चाता हूँ, कि अगर यहाँ तक वीडियो आप लोगों को पसंद आई है, कुछ समझ में आया है, तो वीडियो के एक subscribe ने किया है, तो channel को जरूर subscribe कर लीजे, क्योंकि आगे आने वाली जो दो tips बची है, वो बहुत ज़्यादा amazing है, और आप लोगों को 100% पसंद भी आने वाली है, तो दोस्तों अब जो छटी tip है, वो ये कहती है, कि YouTube अपने shots वाले feature को बहुत ज़्यादा और बहुत ज़्या पहड़ा आजाएगी आपके channel पर, आपको क्या करना है, आप जब भी कोई लंबी वीडियो बनाते हो, पांच नेट, शेम नेट, साथ नेट की जो भी वीडियो बनाते हैं, उसमें से cream item निकाल करके आप अपने shot video में upload करिए, शौट वीडियो पर आप लोगों को काम करना बहुत जरूरी है, क्योंकि short video से आपके channel पर बड़ी तेजी से subscribers gain होंगे, और मैं आपको बता दूँ कि आप कोई भी करना तरीके के dish बना रहे हो, आप छोटी से एक short video develop कर लीजे, तुरन बना लीजे, उस पर कोई पीछे एक छोटा सा गाना लगा दीजे, कोई music लगा दी है, उन से आपका watch time complete होता रहेगा, और यह जो short videos हैं, इस से आपका subscribers complete होते रहेंगे, तो बात करते हैं, last but not the least, अपने 7 वी tip की, जो की बहुत ही ज़्यादा important है, और इस वीडियो की जान है, backbone है, जी हाँ, 7 वी tip ये कहती है, कि आप जब भी कोई dish बनाए, कोई भी video upload करने जाएं cooking channel पर, आपका thumbnail, thumbnail बहुत ही ज्यादा catchy होना चाहिए, बहुत ही ज्यादा attractive और impressive होना चाहिए, इसके साथ साथ मैं आप लोगों के एक bonus tip ये भी देना चाहता हूँ, कि अगर आपका channel नया है, आपका channel boost up नहीं हो रहा है, आपके channel पर views नहीं आ रहा है, आप इन सारे process इसको follow कर रहे हैं, तो आपको क्या करना चाहिए, आपको अपने thumbnails पर थोड़ा सा clickbait जरूर करना चाहिए, आप किसी भी sportsman, politicians, actors या actress की photo लगा करके उसमें लिख सकते हैं, जैसे मान लिजे कि आपने अक्षय कुमार की photo लगा ते उसमें लिख दिया, कह रहे वा, ऐसा चोला तो कोई क्यों देखेगा, क्यों उस thumbnail पर click करेगा, तो आपके वीडियो तक पहुंचने के लिए सबसे पहले जो दरवाजा होता है, वो होता है thumbnail, तो thumbnail पर clickbait जरूर करें, और जो लोग यह सोचते हैं, कि thumbnail पर clickbait नहीं करना चाहिए, इससे brand value गिर जाती है, यह हो जाता है, तो ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, मैं आपको बता दूँ, कि आपने हमेशा देखा होगा कि कभी भी किसी गन्य की juice की दुकान पर जाईए, या फिर ऐसी juice की किसी भी दुकान पर जाईए, तो वहाँ पर सल्मान खान की फोटो लगी रहती है, एक्षेकवार की फोटो लगी तो यही काम आपको भी करना है, आपको भी हलका से क्लिक बेट करना है, और वहाँ पर अच्छे-चे एक्टर्स की फोटो लगा करके, या स्पोर्समें की फोटो लगा करके, अपने थमनेल को बहुत ज़ादा आई-कैची और अट्रक्टिव बनाना है, इन सभी चीजों के स साथ साथ आपको ये भी ध्यान रखना है कि जब आपके चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर्स और चार घंटे कंप्लीट हो जाते हैं और आप अपने चैनल को यहीं पर एंड करना चाहूंगा आज ले बस इतना ही उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी इस वीडियो से आप लोगों को बहुत सारी और बहुत अच्छी जानकरी मिल गई होगी तो अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आई तो वीडियो को